Hello student, welcome back to Prabha Classes. आज हम डिस्कस करेंगे CONSUMER PROTECTION एक्ट 2019 के अंदर राइट ऑफ कंज्यूमर। देखिए, कंज्यूमर के राइट जानने से पहले हमें कंज्यूमर को समझना ज़रूरी है कि कंज्यूमर कौन होता है। तो CONSUMER PROTECTION एक्ट 2019 के सेक्शन 2 क्लॉज 7 में कंज्यूमर को डिफाइन किया गया है। क्या कहता है ये? A consumer is defined as a person who buys any goods or avails a service for consideration. कि ऐसा व्यक्ति जो बाय करता है गुड्स यानी कि माल खरीदता है और अवेल्स अ सर्विस या फिर सेवा प्राप्त करता है फॉर कंसिडरेशन, कंसिडरेशन के बदले, तो वो आपका कहलाता है consumer. It does not includes a person who obtain a goods for resale or a good or service for commercial purpose. इसमें यानी कि कंज्यूमर में कौन इंक्लूड नहीं होता है, तो ऐसा व्यक्ति जो वो गुड्स रीसेल के पर्पस से परचेज कर रहा है, यानी कि कोई पर्सन जो खुद के पर्सनल यूज के लिए गुड्स को परचेज नहीं कर रहा है, बल्कि उसका पर्पस है उस गुड को परचेज करने के बाद रीसेल करने का, या फिर जो गुड्स और सर्विस वो ले रहा है, सर्विस अवेल कर रहा है या गुड परचेज कर रहा है, उसका पर्पस है कमर्शियल यूज का, कि वो उससे प्रॉफिट गेन करेगा, तो वो पर्सन भी कंज्यूमर की कैटेगरी में नहीं आएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक पर्सन है और वो 2 या 3 कंप्यूटर परचेज करता है और उस एक शॉप खोलता है और अपने लिवलीहुड के लिए अर्निंग स्टार्ट कर देता है, तो उसका पर्पस क्या है? पर्सनल यूज का, वो अपने लिवलीहुड के लिए उसको यूज कर रहा है। वहीं पर अगर कोई पर्सन 2 या 3 कंप्यूटर खरीदने के बाद, अ, किसी कुछ पर्सन को अपॉइंट्स कर लेता है, 3 या 4 लोगों को अपॉइंट कर लेता है और कहता है कि आप इससे अर्निंग कीजिए, जो भी प्रॉफिट होगा आप मुझे देते रहना, तो उसका पर्पस क्या हो गया? कमर्शियल यूज। ठीक है, तो यहाँ पे जो पर्सन पर्सनल यूज के लिए कोई गुड्स परचेज करता है या सर्विस अवेल करता है वो कंज्यूमर की कैटेगरी में आता है, और जो कमर्शियल पर्पस के लिए लेता है, परचेज करता है गुड्स, वो आपका कंज्यूमर की कैटेगरी के अंदर नहीं आता है। हाँ, उसे आप कस्टमर जरूर कह सकते हैं बट कंज्यूमर नहीं कहेंगे। क्यों? कंज्यूमर का मतलब ही है कि कंज्यूम करने के पर्पस से, यानी कि उसका उपभोग करने के पर्पस से आप वो गुड्स ले रहे हो या सर्विस अवेल कर रहे हो। तो यहाँ पे जब आपका पर्पस ही कंज्यूम करने का नहीं है तो आप वो कंज्यूमर नहीं कहलाएँगे। आगे क्या कहता है ये कि कौन से ट्रांजैक्शन, किस ट्रांजैक्शन के थ्रू अगर आप ट्रांजैक्शन करेंगे तो आप CONSUMER PROTECTION के अंदर कवर किए जाएँगे। तो चाहे वो ऑफलाइन मोड हो या ऑनलाइन मोड हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक मीन्स हो ये सब आपके CONSUMER PROTECTION एक्ट के अंतर्गत कवर होंगे। टेली शॉपिंग, टेली शॉपिंग जैसे कि आप टेलीविज़न पे देखते रहते हैं, ऐड आते रहते हैं, जैसे नापतोल वगैरह हो, तो उसके थ्रू भी अगर आप कोई गुड परचेज कर रहे हो तो वो भी आपका CONSUMER PROTECTION के अंदर कवर होगा। मल्टी लेवल मार्केटिंग है वो भी, और डायरेक्ट सेलिंग तो है ही। अब जो हमारे कंज्यूमर के राइट्स हैं उनको हम सेक्शन वाइज कैसे लर्न करेंगे उसकी मैं आपको एक ट्रिक बताने जा रही हूँ। देखिए P I C T U R E picture, ये तो आपको पता ही है, लेकिन यहाँ पे हम इसको याद ना करके P I C H R E हम इसको लर्न करेंगे और यही है हमारी ट्रिक जो हमारे CONSUMER PROTECTION के राइट्स हैं उनको सीक्वेंस से, सेक्शन के जो सीक्वेंस है उसके सीक्वेंस से लर्न करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। P I C H R E, सिर्फ आपको ये लर्न करना है। देखिए राइट ऑफ कंज्यूमर, जो हमारे राइट ऑफ कंज्यूमर हैं ये CONSUMER PROTECTION एक्ट 2019 के सेक्शन 2 क्लॉज 9 में दिए गए हैं। ये हमारे टोटल 6 राइट्स हैं। कौन कौन से हैं? प्रोटेक्शन यानी कि पी, ये ट्रिक है आपकी P I C H R E, इस ट्रिक को आप याद करेंगे। सीक्वेंस है हमारा सेक्शन वाइज, ये वाला सीक्वेंस है, तो पूरा आपको सीक्वेंस से इस ट्रिक के थ्रू लर्न हो जाएँगे आपके ये rights. P for protection, I for information, C for choose, H for hear, R for redressal और ई फॉर एजुकेशन। ठीक है, तो अब हमने ये तो देख लिया है कि यह हमारी ट्रिक हो गई है, ये हमारे सेक्शंस हो गए हैं और ये इनका सीक्वेंस है और इस तरह से हमें लर्न करना है। अब बात आती है कि RIGHT TO PROTECTION जो है ये है क्या। देखिए, जब आप कोई गुड्स परचेज करते हैं, चाहे ऑनलाइन मोड से परचेज करें या ऑफलाइन मोड से परचेज करें, तो उसमें आपका एक राइट बना रहता है, RIGHT TO PROTECTION, कि आपको कोई ऐसा गुड्स जो सेलर है प्रोवाइड ना करा दे जिससे आपको इंजरी क्रिएट हो जाए। फॉर एग्जांपल ले लीजिए कि एक प्रेशर कुकर आपने परचेज किया और प्रेशर कुकर की जब आपने उसको यूज़ किया तो उसमें प्रेशर बना और सीटी नहीं लगी और वो प्रेशर कुकर ब्लास्ट कर गया, तो वहाँ पे क्या आपको इंजरी क्रिएट होगी। तो अब यहाँ पे आपका RIGHT TO PROTECTION है कि आप जो जिससे आपने वो गुड्स परचेज किया था, जिससे वो प्रेशर कुकर परचेज किया था, आप उसके अगेंस्ट क्लेम कर सकें। अदर एग्जाम्पल आपकी आयरन यानी कि प्रेस, अगर आपने वो परचेज की और उसमें शॉर्ट लग गया आपको, तो वहाँ पे भी आपका RIGHT TO PROTECTION है कि आपको गुड्स ऐसा मिलना चाहिए जो हैजार्डियस क्वालिटी का ना हो। नेक्स्ट है आपका RIGHT TO INFORMATION। अब जब आप कोई गुड्स परचेज करते हैं, मान लीजिए आपने कोई मेडिसिन ली, उसमें क्या होता है, उसकी आपको जो उस पर प्राइस लिखा होता है, उसका batch number, date of manufacture, last date, ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। उसका क्या इफेक्ट होगा, क्या प्रिकॉशंस आपको रखनी चाहिए, ये चीज़ें भी तो उस पर लिखी होती, मेंशन होती हैं, ठीक है। या फिर अगर कोई आप कोई कपड़े अगर खरीदने जा रहे हो तो वहाँ पे क्या है, उसकी जो।
वॉशिंग फॉर्मेट है कि आप उसे किस तरह से आपको वॉश करना है, ये सारी चीज़ें उसमें मेंशन होती हैं। तो ये आपको क्यों प्रोवाइड कराई जाती हैं? क्योंकि you have a right to information. आपको ये राइट है कि आपको इन सब चीज़ों की इंफॉर्मेशन दी जाए, इसीलिए ये सब इंफॉर्मेशन आपके उस प्रोडक्ट्स पे लिखी होती हैं। तो ये हो गया आपका राइट टू इंफॉर्मेशन। नेक्स्ट आपका RIGHT TO CHOOSE. अब कोई ज़रूरी नहीं है कि जो उसमें मेंशन है सिर्फ वही आप वही इंफॉर्मेशन आप ले सकते हो, ऐसा नहीं है। आप उससे रिलेटेड अगर कुछ भी इंफॉर्मेशन और चाह रहे हो तो आप उस जो सर्विस प्रोवाइडर है आपका या फिर जो भी जिससे भी आप गुड्स परचेज कर रहे हो आप उससे पूछ सकते हो। You have a right to information, आपको इन्फॉर्मेशन सारी इन्फॉर्मेशन लेने का राइट है जो भी आप सर्विस ले रहे हो या फिर आपको प्रोडक्ट परचेज कर रहे हो। नेक्स्ट आपका RIGHT TO CHOOSE. अब आप मार्केट में जब जाते हैं तो आपके पास ऑप्शन होते हैं कि आपका राइट है कि आप जो मन चाहे आप वो परचेज कीजिए। ऐसा तो नहीं है कि आप बाहर, बाहर मार्केट में जाएंगे तो आपको रेस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा नहीं आप ये नहीं मतलब परचेज करते या फिर आप वो नहीं परचेज कर सकते, आप सिर्फ यही प्रोडक्ट परचेज कर सकते हो, तो ऐसा नहीं है। You have a right to choose, आप फ्री हो, आप मार्केट में जाओ कुछ भी परचेज करो, आप अपनी इच्छा के अनुसार, आप अपनी डिज़ायर के अकॉर्डिंग क्या करो, गुड्स परचेज करो या अपनी मनपसंद की कंपनी में जा करके, कंपनी से जा करके कोई सर्विस ले लो। आपको इंश्योरेंस लेना है तो आप किसी भी कंपनी का जाके इंश्योरेंस लो, कोई ज़रूरी नहीं है आप किसी पर्टिकुलर एक आपके पास बाउंडेशन है कि आप उसी कंपनी इंश्योरेंस पॉलिसी लोगे उसकी, ठीक है। तो you have a right to choose, आपके पास RIGHT TO CHOOSE है, आपको कोई बाउंड नहीं कर सकता है। नेक्स्ट राइट टू हियर। अब मान लीजिए कि आपको, जैसे मैंने आपको बताया कि RIGHT TO PROTECTION था, आपका कुकर था वो ब्लास्ट कर गया या फिर आपको इन्फॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड कराई गई, मैन्युफैक्चर डेट नहीं है, लास्ट डेट उसमें नहीं दी गई है, ठीक है, या अगर दी गई है तो वो फॉल्स दी गई है उस पर या हटा दी गई थी, ठीक है। तो इस तरह का अगर कोई राइट इन्फ्रिंज है तो आपके पास राइट टू हियर है कि कोई आपको सुने, राइट टू हियर। इसीलिए जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, स्टेट लेवल पर, नेशनल लेवल पर क्या बने हुए फॉर्म बने हुए हैं कि आप अपनी कंप्लेंट जो है वहां पे जाके फाइल करें। अब राइट टू हियर ये आपका हो गया। दूसरी बात है राइट टू सीक रेड्रेसल। अब क्या है, रेमेडी भी तो मिलनी चाहिए, खाली सुनवाई से तो कुछ नहीं होगा। जब तक आपको रेमेडी यानी कि आपको क्षतिपूर्ति नहीं दी जाएगी, जब तक आपको कुछ उपचार नहीं दिया जाएगा, तब तक ऐसे हियरिंग का भी क्या फायदा। तो रेड्रेसल यानी कि आपको उपचार का भी राइट है। उसके बाद है कंज्यूमर एजुकेशन। कंज्यूमर एजुकेशन, अब ये जो सारे राइट्स हैं आपको कैसे पता कि आपके क्या राइट हैं क्या नहीं, इसलिए जो गवर्नमेंट है ये time to time consumer awareness से रिलेटेड कैंप लगाती रहती है। अपने न्यूज़ मतलब जब आप टीवी देखते हैं तब भी आपने देखा होगा जागो ग्राहक जागो, उसमें वो बताते रहते हैं, ठीक है, सोना खरीदें तो ये देखें और वैसे कोई प्योरिटी देखें तो ये मार्क, मतलब सारी चीज़ें आपको बताते रहते हैं। तो वो क्यों बता देते हैं, क्योंकि यह RIGHT TO EDUCATION, कि आपका राइट है एजुकेशन का, कि आपको पता होनी चाहिए कि आपके क्या राइट्स हैं। तो ये थे आपके right of consumer. I hope कि ये आपको अच्छे से लर्न हो गए होंगे और समझ में भी आ गए होंगे। और अगर CONSUMER PROTECTION से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी हो या फिर कोई भी आपका टॉपिक हो या फिर कंपटीशन एक्ट से रिलेटेड अगर कोई आपका टॉपिक है तो आप बता सकते हो, कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हो, मैं उस पर वीडियोस डाल दूंगी।
And at last, thanks for watching. Please like, share and subscribe and please press the bell icon also, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करे टाइम से। Take care, bye bye.